हेलो फ्रेंड्स आप एक बार इस पैक को जरूर लगाएगे आपके इसके नेगदम चमकना शुरू हो जाएगे इसको बनाने के लिए हम एक चमच गेहूं का आटा लेंगे जिसके आप अपने घर में रोटियां बनाते हैं नेक्स्ट इसमें हम लेंगे मसूर दाल का पॉडर जो पिंक वाली हमारी मसूर दाल होती है उसको हमने बारीक फाइन सा पीस के पॉडर बना लिया है आप मिक्सी में डाल के इसका पॉडर बना सकते हैं तो दोनों चीज़ें हमने ले ली हैं नेक्स्ट आपको इसमें एक स्किन स्किन इतना जादा गलो करने लगी है यानि इसकिन पर दाग ठपी है तो वघ्य खत्मेते खकर्ण़िते आपकी चहरते पर चमप आएगी हीरे की तरद चमकना शुरू हो जाएगा बस आपको एक चमच गिहूं का आठा लेना है एक चमच मसूर दाल का पौडर लेना है नेक्स तो थर्ड आपको इसमें लेना है दही तो दही की मातरा आपको इतनी लेनी है जितने में हमारा ये पेस्ट बन के रेडी हो जाए तो इस तरीके से हम तीनों चीजों को अच्छे से आपस में मिला लेंगे ये एक स्क्रब का भी काम करेगा साथी साथ एक पैक का भी काम करेगा तो ये इस तरीके से बन गया है अब आपको इसको अपलाई ऐसे करना है अपने हैस से लेना है और अपने फेस पर इसका स्क्रब करना है मैं आपको करके बता देती हूँ तो इस तरीके से आप अपने फेस पर इसका स्क्रब सा कीजिए हलके हाथों से इसते क्या होगा आपके चेरे पर जितने भी गंदगी है डर्टे संटेने सारी खतम हो जाएगी और इसकिन एकदम से निखरती हुई नजर आएगी आप अपनी सकिन पर ध्यान नहीं देते हैं लेकिन आप बिल्कुल फ्री में बिना पालर जाए अपनी सकिन को चमगा सकती हैं तो इसको मैंने छोड़ दिया है 10 मिनट के लिए 10 मिनट के बाद आपने चेरे को साफ कर ले ऐसा करने से हफ़ते में 2-3 बार आपकी स्किन हमेशा साफ सुतरी और चमक्ती दमक्ती दिखाई देगी